Hello friends, Electrical Beast में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक Induction चूल्हा की रिपेयर करने जा रहा हूं, जिसमें प्रॉब्लम यह है कि ये बिल्कुल डेथ है। एलईडी पैनल पे कोई भी स्क्रीन शो नहीं कर रहा है, जैसा कि मैं चेक करके आपको दिखाता हूं। तो देखिए दोस्तों, इसमें कोई सिग्नल शो नहीं कर रहा है, ये बिल्कुल डेथ पोजीशन में है। तो हम आज इसका रिपेयर करेंगे। ये डेथ पोजीशन में क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है Induction चूल्हों में, ये सारे जानकारी जानने के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच कीजिए और वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम किसी भी Induction चूल्हे को टेस्टिंग सीरीज लैंप में चेक करेंगे। जब भी हम Induction चूल्हा रिपेयर करें तो टेस्टिंग सीरीज लैंप से ही चेक करें। जिस टेस्टिंग सीरीज लैंप में 200 वाट का बल्ब लगा हो दोस्तों, तो मैं 200 वाट के सीरीज टेस्टिंग लैंप के बोर्ड में मैं चेक किया हूँ इसको, तो कोई सिग्नल नहीं, बिल्कुल जीरो शून्य बता रहा है। तो आइए दोस्तों, इसको ठीक करने के लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। इसका स्क्रू पहले से ही खोल रखा है, 4 स्क्रू इसमें है। तो दोस्तों एलईडी पैनल वाले नॉब को मैंने निकाल दिया, मैं इसको अलग से रख दे रहा हूँ इधर। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बड़ा सा गोल आकार का दिख रहा है, ये मेन कॉयल है इसका। तो सबसे पहले हम इसी को खोलेंगे। तो दोस्तों मैं मेन कॉयल को खोल चुका हूँ। तो मेन कॉयल से एक सेंसर वाली लीड इसके पीसीबी में लगी रहती है, तो इस लीड को मैं निकाल रहा हूँ। ये देखिए, एक क्लिप निकल गया। तो दोस्तों हमें सबसे पहले कहाँ चेक करना है और कैसे चेक करना है, इस चीज़ को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए हमें इस पीसीबी को बाहर निकालना पड़ेगा, मदरबोर्ड को। तो आइए इस मदरबोर्ड को बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों मैंने पीसीबी को बाहर निकाल दिया है। अगर आपके Induction में ये फॉल्ट है कि कोई भी चीज़ बता नहीं रहा है, इसमें Supply ही नहीं शो कर रहा है, तो इसको सबसे पहले दोस्तों हम इसके मेन लीड को चेक करेंगे। जो ये मेन लीड है इसको चेक करेंगे। तो हमें मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पर रखना है, जहाँ डायोड वगैरह चेक करते हैं, और यहाँ से बीप की आवाज़ आएगा। तो मेन लीड को चेक करना है। दोस्तों मेन लीड में 3 पिन होता है, एक अर्थ के लिए होता है ऊपर वाला, और एक न्यूट्रल, एक फेज के लिए होता है। तो राइट वाला फेज होता है, तो यहाँ से राइट साइड में लगाएंगे हम रेड वाले, जैसे यहाँ पे जो मेन लीड दिख रहा है, ये रेड कलर का जो वायर जहाँ है, इसको हम चेक करेंगे सबसे पहले। तो देखिए दोस्तों हमारा मीटर बीप की आवाज़ कर रहा है, इसका मतलब हमारा लाल वाला वायर सही है। अब इसके बाद से हम ब्लू वाले वायर को चेक करेंगे, यानी न्यूट्रल को। तो देखिए दोस्तों वायर बिल्कुल ठीक है। वायर को पहले जगह पे सेट कर दिया जाएगा। अब हमें दोस्तों इस पीसीबी में Supply देकर टेस्टिंग सीरीज बोर्ड का Supply देना है इसमें, जिसमें 200 वाट का बल्ब लगा हो। अब वोल्ट मीटर को 750 वोल्ट एसी रेंज पर रखेंगे दोस्तों हम, ये जानने के लिए कि हमारा Supply जो एसी का आता है कहाँ आ रहा है कहाँ नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे इस मेन लीड वाले टर्मिनल में चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा 216 वोल्ट मिल रहा है, यानी हमारा Supply आ रहा है इस पीसीबी में। फ्यूज दिया हुआ है जो काला कलर का आपको दिखाई दे रहा है, ये फ्यूज है। तो सबसे पहले हम फ्यूज के इन पोजीशन में चेक करेंगे।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो सौ बत्तीस पर यानी Supply दिखा रहा है और फ्यूज के आउट पोजीशन में चेक करेंगे, दूसरे पोजीशन में। तो दोस्तों हमें यहाँ पे आउटपुट नहीं मिल रहा है, इन में मिल रहा है और आउट में नहीं मिल रहा है। हमें इस पीसीबी में एक फॉल्ट मिला कि फ्यूज खराब है। अब इस फ्यूज को हम ओपन करेंगे। इस फ्यूज को निकालने के लिए हमें सोल्डिंग आयरन का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि ये सोल्ड किया हुआ फ्यूज है। तो दोस्तों ये फ्यूज निकल चुका है। अब आइए इस फ्यूज को कंफर्म चेक कर लें। मल्टीमीटर को डाइबोर्ड रेंज पे रखना है, जहाँ से बीप की आवाज़ आती है। तो देखिए दोस्तों, हमारा फ्यूज ओपन हो गया है, यानी बिल्कुल ख़राब हो चुका है। इसमें 10 एम्पेयर का फ्यूज लगा हुआ है, तो हमें 10 एम्पेयर का ही फ्यूज लगाना है इसमें। इस टाइप का फ्यूज मार्केट में मिलता है, मेरे पास उपलब्ध नहीं है दोस्तों इस टाइप का फ्यूज। तो मैं इसमें 10 एम्पेयर का पतला वायर शॉर्ट करके फ्यूज बना ले रहा हूँ टेम्परेरी में चेक करने के लिए। बाद में मैं फ्यूज को चेंज कर दूंगा। तो आइए इस, इसके ऊपर के कवर को हटाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये फ्यूज ओपन हो चुका है। तो यहाँ से यहाँ पे मैं एक पतला वायर जोड़ लूँगा तो ये फ्यूज तैयार हो जाएगा। इस पतले वायर को प्रयोग कर रहा हूँ, ये जो पतला वायर आप देख रहे हैं। तो दोस्तों इस फ्यूज के ऊपर मैंने लगभग 10 एम्पियर का वायर जोड़कर फ्यूज बना लिया हूँ। अब आइए इस फ्यूज को इस किट में लगा देते हैं, फिर चेक करते हैं। तो मैंने फ्यूज को लगा लिया है इसके जगह पे। अब मैं इसमें Supply दे रहा हूँ, सीरीज Supply दे रहा हूँ दोस्तों। जैसे मैं Supply दिया हूँ, हमारा बल्ब 200 वाट का ग्लो हो गया दोस्तों। इसीलिए हम इसको टेस्टिंग सीरीज लैंप से ही चेक करते हैं दोस्तों कि कोई शॉर्ट सर्किट रहेगा तो हमारा बल्ब ग्लो हो जाएगा, अन्यथा हमारी एमसीबी गिर जाएगी, घर की वायरिंग शॉर्ट हो सकती है। दोस्तों इस किट में कहीं ना कहीं शॉर्ट है, इसीलिए इस किट का फ्यूज उड़ा हुआ था। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले इस पोजीशन में हम कहाँ चेक करेंगे जब हमारा फ्यूज बार बार उड़ रहा हो। अभी हम इसको डायरेक्ट लगाएंगे तो हमारा फ्यूज उड़ जाएगा, इसीलिए मैं सीरीज में चेक किया हूँ। हमें इस पोजीशन में सबसे पहले क्या चेक करना है और कहाँ चेक करना है, इसको ज़रा ध्यान दीजिए दोस्तों कि फ्यूज उड़ने की समस्या हो। सबसे पहले ये कॉइल की दोनों टर्मिनलों में से किसी एक टर्मिनल को हम खोल देंगे दोस्तों। ये जो दिख रहा है आपको, एक टर्मिनल को खोलने के बाद से एक बार और इसके इसे टेस्टिंग सीरीज लैम्प में लगाया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, जैसे मैं इसको Supply दिया हूँ, हमारा बल्ब ग्लो नहीं हो रहा है और इसमें से बीप की आवाज़ आई है। इसका मतलब हुआ हमारा जो सिस्टम है इसमें Supply आ चुका है। अब इस वायर को हम जैसे टच करेंगे यहाँ पे, जहाँ पे पहले जगह पे ये था, तो बल्ब ग्लो हो जा रहा है, फिर हटाने के बाद से हट जा रहा है। तो दोस्तों इसे साफ साबित होता है कि इस किट में शॉर्ट सर्किट है। इसमें शॉर्ट सर्किट IGBT एरिया में है। जैसे ये जो एरिया आप देख रहे हैं, ये एरिया, ये IGBT एरिया होता है दोस्तों, और ये पावर Supply की एरिया होता है। अब इस कॉइल के जो पिन को खोले हुए थे, इस पिन को अपने जगह पे इसको यहाँ पे फिट कर लेंगे। दोस्तों सबसे पहले हमें IGBT को निकालना पड़ेगा। जहाँ पे दिख रहा है ये IGBT है। स्क्रू को खोलते हैं जो हिस्टिंग के साथ लगा हुआ है। दोस्तों कभी भी शॉर्ट सर्किट होता है, Induction चूल्हे में फ्यूज उड़ता है, तो ये IGBT ख़राब होने के कारण ही ऐसा होता है। या और IGBT के बगल में ब्रिज रेक्टिफायर होता है, ये भी शॉर्ट हो जाता है, तो इस प्रकार का फॉल्ट होते हैं।
ये IGBT है और ये ब्रिज रेक्टिफायर है। तो आइए इसको चेक कर लेते हैं यहीं पे बिना निकाले हुए। कंटिन्यूटी मोड में रखेंगे मल्टीमीटर को। और IGBT में तीन लेग होते हैं दोस्तों ये। तो देखिए बीप की आवाज़ आ रहा है, तीनों लेग में एक दूसरे को अदल बदल के चेक करने पर भी बीप की आवाज़ आ रहा है। इसका मतलब हमारा IGBT शॉर्ट बता रहा है। दोस्तों IGBT को बाहर निकाल के कंफर्म चेक करते हैं कि इसकी कंडीशन क्या है। तो दोस्तों मैं IGBT को बाहर निकाल चुका हूँ। तो दोस्तों ये IGBT शॉर्ट हो चुका है, ख़राब हो चुका है, क्योंकि इसमें बीप की आवाज़ आ रहा है। ब्रिज रेक्टिफायर भी लगा हुआ है दोस्तों, ये ब्रिज रेक्टिफायर में चार लेग्स हैं, इसको भी हम चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों तो ये ब्रिज रेक्टिफायर बिल्कुल सही है। जब भी हमारा IGBT उड़े, ख़राब हो, इस पोजीशन में यहाँ पे ये दो कैपेसिटर जो आप देख रहे हैं, ये 0.3 का है जो 12 वोल्ट डीसी का है, और ये 5 यूएफ का है, 400 वोल्ट का है ये। इसको ज़रूर देख लेना चाहिए दोस्तों, कहीं से फूला हुआ तो नहीं है, कहीं से ख़राब तो नज़र नहीं आ रहा है दोस्तों, क्योंकि कैपेसिटर देखने में ही मालूम हो जाता है कि ख़राब है कि क्या है। तो अभी ये कैपेसिटर बिल्कुल ठीक दिख रहा है दोस्तों, सही दिख रहा है। जो इसमें मेन प्रॉब्लम था वो IGBT से है, यही ख़राब है इसका। तो दोस्तों इसका नंबर है बीस आर बारह सौ तीन, ये IGBT है बीस आर बारह सौ तीन दोस्तों। तो हमें IGBT कभी भी ओरिजिनल लगाना चाहिए दोस्तों। ये मेरे पास एक IGBT पड़ा हुआ है जो कि बिल्कुल नया है और सेम नंबर है दोस्तों। इस IGBT को मैं लगाऊंगा, लेकिन IGBT लगाने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूँ, उसको नोट कर लीजिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़रूरी होता है। IGBT लगाने से पहले इसे हमें टेस्ट करना है कि यहाँ पे हमारे कितना वोल्टेज मिल रहा है। अगर सेम वोल्टेज मिले तभी IGBT लगाइए, अन्यथा बिल्कुल मत लगाइए। वोल्टेज चेक करने से पहले दोस्तों इस पिन को, मैंने कॉइल के दोनों पिन को अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। इसमें पावर Supply देना है, वो भी टेस्टिंग सीरीज लैम्प से, जिसमें 200 वाट का बल्ब लगा हो। इसमें से बीप की आवाज़ आ गया, यानी पावर Supply हमारा चालू हो गया। इनपुट वोल्टेज हम देख लेंगे, एसी के रेंज में लगाकर मीटर को हम यहाँ पे अपना इनपुट वोल्टेज देखेंगे, एसी इनपुट वोल्ट। तो यहाँ पे 231 वोल्ट हमारा इनपुट एसी मिल रहा है। अब हमें मल्टीमीटर को 1000 वोल्ट डीसी रेंज पे रखना है दोस्तों, 1000 वोल्ट डीसी रेंज पे। और IGBT के एमीटर पॉइंट पे काला वाले को रखकर इसके कलेक्टर पे हमें 300 से ज़्यादा वोल्टेज मिलनी चाहिए। देखिए कलेक्टर पिन पे हमें 318 वोल्ट मिल रहा है और इसके गेट पॉइंट पर हमें 0 वोल्ट मिलना चाहिए दोस्तों। ये इसका गेट पॉइंट है, इस पर हमें 0 वोल्ट मिलना चाहिए। तो देखिए दोस्तों हमें इस पर 0 वोल्ट मिल रहा है। अगर ये चीज़ मिल रहा हो आपके किट में, बीच वाले टर्मिनल पे 300 से ज़्यादा वोल्ट मिल रहा हो, मतलब जितना वोल्टेज आपको इनपुट एसी है उससे 90 से 100 वोल्ट ज़्यादा मिल रहा हो, बीच वाले पे और गेट पे बिल्कुल जीरो मिलना चाहिए, बिल्कुल वोल्टेज नहीं मिलना चाहिए, तब आप इसमें IGBT लगा सकते हैं। अन्यथा गेट पे कोई भी वोल्टेज अगर शो कर रहा है 10 वोल्ट, 15 वोल्ट, 20 वोल्ट, तो आप इस पर IGBT नहीं लगाएंगे क्योंकि आपकी IGBT फिर से ख़राब हो जाएगी। दोस्तों मैंने यहाँ पे IGBT का वोल्टेज तो चेक कर लिया कि यहाँ पे हमें वोल्टेज ठीक मिल रहे हैं, लेकिन IGBT लगाने से पहले इसमें पल्स सीट मॉड्यूलेशन एरिया होता है जो ये है, इसमें तीन ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। इस तीनों ट्रांजिस्टर को चेक कर लेना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि इसमें से कोई भी ट्रांजिस्टर वीक होगा या शॉर्ट होगा तो हमारे IGBT को उड़ा सकता है। दोस्तों जैसे हम Supply देंगे हमारे IGBT उड़ सकता है। तो आइए फटाफट मैं इन तीनों ट्रांजिस्टर को निकाल कर चेक कर ले रहा हूँ। तो मैंने यहाँ से एक ट्रांजिस्टर निकाला है जिसका नंबर है अस्सी पचास। तो दोस्तों मैं इसको चेक करूँगा, एक यहाँ से इसमें नहीं बता रहा है, इसमें भी नहीं बताएगा, और मैं इसको पलट कर जब जैसे इसको मैं चेक करूँगा तो देखिए इसमें रीडिंग शो हो रहा है और इसमें भी रीडिंग शो हो रहा है। इसका मतलब ये ट्रांजिस्टर बिल्कुल ठीक है। आइए सबसे पहले इसे लगा लेते हैं, फिर दूसरे वाले को निकालते हैं। तो दोस्तों इन तीनों ट्रांजिस्टरों को मैंने चेक कर लिया है, दो अस्सी पचास थे और एक पचासी पचास, जो कि बिल्कुल सही है दोस्तों। अब आइए IGBT इसमें लगाते हैं। तो दोस्तों IGBT लगाने के लिए सबसे पहले हमें हिस्टिंग में IGBT को टाइट करना है, बहुत अच्छी तरह से टाइट करना है दोस्तों, वो भी हिस्टिंग पेस्ट लगाकर। ये कभी मत भूलिए कि IGBT बदलते समय हिस्टिंग पेस्ट का प्रयोग जरूर कीजिए दोस्तों। पुराने वाले IGBT में जिस प्रकार से तीनों लेग मुड़ा हुआ है उसी प्रकार से हमें सबसे पहले इनके तीनों लेगों को मोड़ लेना है यहाँ से। दोस्तों इसको बिल्कुल फुल टाइट कीजिए, जितना टाइट हो सके, और इतना टाइट ना कर दीजिए ताकि इसका चूड़ी मिस हो जाए। अब दोस्तों हमें सोल्डर से अच्छी तरह से इस पर सोल्ड कर लेना है ताकि कहीं से भी कनेक्शन लूज ना हो। और हमारे किट में अगर कहीं से भी कोई भी नमी दिखाई दे दोस्तों तो इसमें Supply बिल्कुल ना दें। इसको पूरी अच्छी तरह से पेट्रोल से धोकर और धूप में सुखाएं और फिर इसके बाद से इसमें Supply दें, नहीं तो हमारा IGBT उड़ सकता है। अब आइए इसे बॉडी के साथ फिट करके देखते हैं कि इसका पोजीशन क्या है, काम कर रहा है कि नहीं। दोस्तों मैं इसको फिट कर दिया हूँ। अब मैं इसके ऊपर बर्तन रख के इसमें थोड़ा सा पानी रख दिया हूँ। अब मैं इसे टेस्टिंग सीरीज लैंप में लगा रहा हूँ।
तो जैसे पावर Supply On कर रहा हूँ दोस्तों, देखिए दोस्तों हमारा टेस्टिंग सीरीज लैम्प ग्लो होने लगा है। तो टेस्टिंग सीरीज लैम्प ग्लो होकर फिर बंद हो जा रहा है। देखिए देखिए ग्लो होकर बंद हो जा रहा है। इसका मतलब हुआ कि हमारा Induction काम कर रहा है। अब इसे हम डायरेक्ट Supply देंगे, तो मैं इसे डायरेक्ट Supply अब दे दिया हूँ। अब स्विच को भी On कर दिया हूँ। देखिए डिस्प्ले पर शो होने लगा है। अब इसको पावर को On करके टेम्परेचर वाले On कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों ये काम करने लगा है। प्लस माइनस भी किया जा सकता है इससे। तो दोस्तों इसका बटन काम नहीं कर रहा है, लग रहा है इसका बटन पहले से ही ख़राब है, लेकिन वाटर हीट हो रहा है दोस्तों। देखिए इसमें से भाप निकल रहा है। तो देखिए दोस्तों ये फर्स्ट क्लास वर्क कर रहा है और इसमें से भाप निकल रहा है और पानी भी बिल्कुल गर्म हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें से बहुत सारे बटन काम नहीं कर रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं कुछ नहीं काम कर रहे हैं। तो इसके बटन को मैं रिपेयर कर दूंगा। इस Induction में ये IGBT का फॉल्ट था दोस्तों, इसे मैंने चेंज कर दिया। और IGBT change करने से पहले मैं क्या-क्या सावधानी आपको बताया हूँ उस पर ज़रा विशेष ध्यान दीजिएगा, नहीं तो नया IGBT भी खराब हो सकता है लगाते समय। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। और मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन जरूर दबाइए और ऑल नोटिफिकेशन को भी On रखिए ताकि मेरा कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।